किसी स्यासी लीडर का एक बयान आया उत्तपदेश से कि उर्दू देशतगर्दों की जबान है तब अशोक साहिल के कासा एक फिक्र में ये शेर होता है कि मेरी उर्दू को देशतगर्द जिसने भी कहा होगा उसे तो अपनी मा का दूद भी कड़वा लगा होगा तो उस उर्दू तो वो शीरी जबान है और शीरी जबान का एक और खुबसूरत मतरन्य मिशायर जिसके लिए उर्दू की खिद्मात के लिए गालिबन तीन दहाई से मसलसल वो काम कर रहे हैं और दर्स और तद्रीश से जिनका तालुक है हमारे दर्मान बुरहान पूर से तश्रीफ लाए जनाबे ताहिन नकास साब वो आएं वो अपनी तकलिगास से नवाजें और यह उनका इस्तक्बाल जनाबे रियाद मुंसित साब फ़र्भाएंगे मतला अर्ज़ है कि मैं कहा जाओं किधर जाओं पता कोई नहीं मैं कहा जाओं किधर जाओं पता कोई नहीं सज बताए शहर नापुरसा मेरा कोई नहीं मैं कहा जाओं, किधर जाओं, पता कोई नहीं, सच बता है, शहर नापुरसा, मेरा कोई नहीं, शेर पेश करता हूँ के, मेरे उसके दर्मियां, मेरे उसके दर्मियां, शिक्वा गिला कोई नहीं, मेरे उसके दर्मियां, शिक्वा गिला कोई नहीं, सिर्फ दीवारे अना है, फासला कोई मेरे उसके दर्मिया शिक्वा गिला कोई नहीं सिर्फ दीवारे अना है फासला कोई नहीं और मैं हूँ रुस्वा ये तुम्हारे इश्क का फैजान है मैं हूँ रुस्वा ये तुम्हारे इश्क का फैजान है वरना मुझको शेहर में पहचानता कोई मैं हुरुसवा ये तुम्हारे इश्क का फैजान है वरना मुझको शेहर में पहचानता कोई नहीं और ये शेहर बतौरे खास पेश करता हूँ लाज़ा फरमाएं कि आपके मेरे कातिलों ने यू डुबोया है मुझे अबके मेरे कातिलों ने यू डुबोया है मुझे जील में हलचल नहीं है बुलबुला कोई नहीं अबके मेरे कातिलों ने यू डुबोया है मुझे जील में हलचल नहीं है बुलबुला कोई नहीं जील में हलचल नहीं है बुलबुला कोई नहीं और बले आसान सी घजल के दो तीन शेर और मुलाइज़ा फरमाएं अर्स करता हूँ कि मरमर के गुजारा नहीं करना हमको मरमर के गुजारा नहीं करना हमको अब इश्क दोबारा नहीं करना हमको मरमर के गुजारा नहीं करना हमको अब इश्क दुबारा नहीं करना हमको हम भी तुझे आवाज न देंगे हर्गिज हम भी तुझे आवाज न देंगे हर्गिज सुन तू भी पुकारा नहीं करना हमको हम भी तुझे आवाज न देंगे हर्गिज सुन तू भी पुकारा नहीं करना हमको रूठी हुई रहती है तेरी यादें भी यादों पे गुजारा नहीं करना हमको यादों को सहारा नहीं करना हमको रूठी हुई रहती है तेरी यादें भी यादों को सहारा नहीं करना हमको और ये दर्द महबत है हमारा विर्सा ये दर्द महब्बत है हमारा विर्सा इस दर्द का चारा नहीं करना हमको और एहसान अगर राह की दिवार बने तो एहसान गवारा नहीं करना हमको ऐसान अगर राह की दीवार बने तो एहसान गवारा नहीं करना हम को हजरात इक रामी मकमल खजल का मतलम लाज़ा फरमाई इसाथ जो दिल में चुपी थी वो अदावत नहीं समझी जो दिल में चुपी थी वो अदावत नहीं समझी जो दिल में चुपी थी वो अदावत नहीं समझी अदावत नहीं समझी हमने तेरिये दोस्त महबत नहीं समझी हमने तेरी ऐ दोस्त महबत नहीं समझी जो दिल में चुपी थी वो अदावत नहीं समझी अदावत नहीं समझी हमने तेरी ऐ दोस्त महबत नहीं समझी हमने तेरी ऐ दोस्त महबत नहीं समझी और ये भी शेर देखें उसने भी पलट कर नहीं देखा दा में रुखसत उसने भी पलट कर नहीं देखा दा में रुखसत देखादा में रुखसत उसने भी पलट कर नहीं देखादा में रुखसत देखादा में रुखसत हमने भी मनाने की जुरूरत नहीं समझी हमने भी मनाने की जुरूरत नहीं समझी जो दिल में छुपी थी वो अदावत नहीं समझी और ये शेर बतौरे खास जो आईबाब दूर तक बैठे हैं शायद ऐसा लग रहा है कि वो कहीं खो गए है तो मैं चाहता हूँ कि वापस आजाँ इस शेर के लिए जालिम ये तेरा जुल्म बस एक आह तलक है जालिम ये तेरा जुल्म बस एक आह तलक है तो ने अभी मजलूम की ताकत नहीं समगी तो ने अभी मजलूम की ताकत नहीं समगी जालिम ये तेरा जुल्म बस एक आह तलक है तो ने अभी मजलूम की ताकत नहीं समगी तो ने अभी मजलूम की ताकत नहीं समझी मैं जान के हारा था मेरे दोस्त मेरे यार मैं जान के हारा था मेरे दोस्त मेरे यार मेरे दोस्त मेरे यार मेरे दोस्त मेरे यार तूने मगर इस हार की हिकमत नहीं समझी हम तेरी रजा के लिए अंगार में कूदे हम तेरी रजा के लिए अंगार में कूदे हम तेरी रजा के लिए अंगार में कूदे क्या इश्क है क्या इसकी रवायत नहीं समझी क्या इश्क है क्या इसकी रवायत नहीं समझी तूने अभी मजलूम की ताकत नहीं समझी और ये शेर बत और एक खास में लाजागा इसाद तहकीर का तुम को भी हदफ बनना पड़ेगा तहकीर का तुम को भी हदफ बनना पड़ेगा तहकीर का तुम को भी हदफ बनना पड़ेगा हदफ बनना पड़ेगा गर तुमने किसी और की इज़त नहीं समझी तहतीर का तुमको भी हदफ बनना पड़ेगा हदफ बनना पड़ेगा गर तुमने किसी और की इज़त नहीं समझी और ये मक्ताम लाज़ा फर्माने है इशार है वो जान लुटा देने को तैयार था तुम पर वो जान लुटा देने को तैयार था तुम पर वो जान लुटा देने को तैयार था तुम पर तैयार था तुम पर नकाश मगर तुमने मोहबत नहीं समझी क्या इश्क है क्या इसकी रिवायत नहीं समझी